हेलो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे class 6 science का chapter number 4 sorting materials into groups. Okay, जो कि बहुत ही अच्छा चैप्टर है और इस चैप्टर में बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो है वो पॉइंट दिए हुए हैं, यानी कि टॉपिक्स दिए हुए हैं जिसको हम पढ़ेंगे। और अगर आप चाहते हैं इस टॉपिक्स को पूरे अच्छी तरीके से पढ़ना और बिल्कुल अपने माइंड में सेट करना ना, तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको ऐसे ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट बताने वाली हूँ जो आपके एग्ज़ाम में ज़रूर पूछे जाएंगे और बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, हमारी डेली लाइफ में भी इंपॉर्टेंट है और एग्ज़ाम के लिए तो इंपॉर्टेंट हैं ही। तो आप, मैं आपसे यही बोलूँगी कि इस वीडियो को स्किप नहीं करिएगा, कंप्लीट देखिएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करके ज़रूर दबाइएगा ताकि आगे की आने वाली जितने भी वीडियोज़ हैं आपको आपको टाइम से मिलती जाएँ। तो ज़्यादा देरी ना करते हुए मैं इस चैप्टर को स्टार्ट करती हूँ। So start this video. Okay, पहला टॉपिक है हमारा ऑब्जेक्ट्स अराउंड अस। ठीक है, ऑब्जेक्ट अराउंड अस का मतलब है कि हमारे आसपास ना बहुत सारे ऑब्जेक्ट होते हैं। ठीक है, बहुत सारे ऑब्जेक्ट, और वो ऑब्जेक्ट किससे बने होते हैं? मटेरियल से बने होते हैं। ऑफ कोर्स मटेरियल से बने होते हैं, क्योंकि इस अर्थ पे जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें किसी न किसी मटेरियल से बनी हुई हैं। तो अभी हम कुछ अपने आसपास की ऐसी चीज़ों को देखेंगे जो कि ऑब्जेक्ट, ऐसे ऑब्जेक्ट्स को देखेंगे जो कि मटेरियल से बने होते हैं और सारी चीज़ें मटेरियल से बनी होती हैं। तो हम सारी चीज़ों की ही बात करेंगे जो आप अपने आसपास देख रहे हैं। अभी अभी भी आप अपने आसपास ऑब्जर्व कर सकते हैं कि आप क्या-क्या देख रहे हैं अपने आसपास। बहुत सारी चीज़ें होती हैं, टेबल, चेयर, साइकिल, यूटेंसिल्स, ठीक है, बर्तन भी हो सकते हैं, बुक्स हो सकते हैं, ठीक है, कपड़े हो सकते हैं, टॉयज़ हो सकते हैं, water, stones and many more objects. Okay, ऐसे बहुत सारे ऑब्जेक्ट हैं और उनके शेप्स जो होते हैं ना वो भी अलग-अलग ही होते हैं। फुटबॉल राउंड शेप में होता है, रबर बॉल राउंड शेप में होता है, ग्लास मार्बल ये भी राउंड शेप में ही होते हैं। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं। इसके अलावा घ-, घड़ा, ठीक है, घड़ा भी होता है, वो भी राउंड शेप में ही होता है। तो हम अपने आसपास बहुत सारे ऐसे शेप्स देखते हैं। इसके अलावा स्फेयर शेप हो गया, ठीक है, स्फेयर शेप यानी कि वही राउंड शेप। इसके अलावा आपका हो गया रेक्टेंगल शेप, ट्रायंगल शेप, बहुत सारे शेप्स होते हैं, ठीक है, और अलग-अलग चीज़ें अलग-अलग शेप में बनी होती हैं। तो अभी हम इन आइटम्स के बारे में अपने आसपास बिल्कुल अच्छी तरीके से ध्यान से देखेंगे और ऑब्जर्व करेंगे कि क्या-क्या चीज़ें हैं जो हमारे आसपास और वो क्या-क्या उनका मटेरियल है, ठीक है, वो किस-किस चीज़ से बनी हुई हैं। तो all objects around us are made of one or more materials. सारे ऑब्जेक्ट जो होते हैं ना वो एक या फिर अधिक मटेरियल से बनते हैं, ठीक है। जैसे कि अगर हम बात करें एक चेयर की ही बात कर लो आप, ठीक है, एक चेयर जो है वो किससे, लकड़ी से बना होता है, ठीक है। इसके अलावा प्लास्टिक से भी बनता है, ठीक है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो सोफ़ा जो है वो हमारा किससे बनता है, कपड़े से बना होता है, लकड़ी से बना होता है। इसके अलावा उसमें और भी बहुत सारी चीज़ें यूज़ की जाती हैं। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो क्या होता है ना, मटेरियल सेम होता है, ठीक है, और बहुत सारी चीज़ें बनती हैं, ठीक है। मटेरियल्स में बात करूं तो वो है glass, metal, plastic, wood, cotton, पेपर, मड, सॉइल, ठीक है, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स मैं आपको यहाँ पे लिखे हुए हैं, ठीक है, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जो आपको यहाँ पे लिखे हुए हैं मटेरियल्स के। तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं हमारे पास में। कुछ अगर आप स्कूल में हो तो स्कूल में चॉक, पेंसिल, ऐसे बहुत सारे मटेरियल्स हैं जो हमारे स्कूल में भी अवेलेबल होते हैं। तो ये हो गई मटेरियल्स की बातें, ठीक है। इसमें हम अगर हम बात करें तो कुछ मटेरियल्स को अगर हम देखें, जैसे कि प्लेट को हम देखें तो प्लेट किससे बना होता है, स्टील, ग्लास, प्लास्टिक से बना होता है, ठीक है। पेन किससे बना होता है, प्लास्टिक से बना होता है या फिर मेटल से बना होता है। यहाँ पे एक चीज़ें जो है ना वो कई सारी चीज़ों से बनी हुई हैं, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ पे तो यहाँ पे हमारा है चेयर, टेबल और plug, bullock cart and its wheel, ठीक है। ये किससे बनते हैं, वुड से, यानी कि लकड़ी से बने होते हैं, ठीक है। यानी कि लकड़ी से ही बहुत सारी चीज़ें बनी हुई हैं, ठीक है। पेपर से क्या बना होता है, पेपर से books, notebooks, newspaper, toys, calendar, ठीक है, ये बनता है पेपर से। लेदर से भी बहुत सारी चीज़ें बनती हैं जो हमने अपने कुछ चैप्टर्स में देखे थे, जैसे कि लेदर से क्या क्या बनता है, बेल्ट बनता है, ओके। इसके अलावा आपका बनता है बैग बनते हैं, शूज़ बनता है, ठीक है, पर्स बनते हैं, ऐसे बहुत सारी चीज़ें लेदर से भी बनती हैं, प्लास्टिक से बहुत सारी चीज़ें बनती हैं, कॉटन से भी बहुत सारी चीज़ें बनती हैं, हम अपने आसपास ऑब्जर्व कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी ये हो गया हमारे ऑब्जेक्ट्स और ऑब्जेक्ट्स के मटेरियल, ठीक है। कुछ कॉमन मटेरियल्स होते हैं और कुछ ऐसे मटेरियल्स होते हैं जो उससे केवल कुछ चीज़ें बनती हैं, ठीक है। नेक्स्ट अभी हम देखेंगे यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ ऑफ मटेरियल्स। ये टॉपिक जो है वो हमारा थोड़ा इम्पोर्टेंट है क्योंकि हम यहाँ पे मटेरियल्स के प्रॉपर्टीज़ के बारे में बात करेंगे, ठीक है। प्रॉपर्टीज़ हम इसको समझेंगे और बहुत ही ध्यान से समझेंगे कि मटेरियल्स की प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं। प्रॉपर्टीज़ की अगर मैं बात करूँ ना तो यहाँ पे अगर आप किसी भी मटेरियल को बनाते हो, मान लो आपने एक ग्लास लिया, यहाँ पे एग्जांपल्स में दे रखा है कि आपने एक ग्लास लिया, टम्बलर, ठीक है, टम्बलर उसको बोल सकते हो आप। एक आपने टम्बलर लिया और उसको क्या कहते हैं, आपने उसको कपड़े से बना दिया, ठीक है, जिसमें आप टम्बलर यानी कि ग्लास, ठीक है, ग्लास आप क्या कहते हैं, किससे, ग्लास में क्या करते हो आप, पानी पीते हो, पानी रखते हो या फिर कोई लिक्विड चीज़ें लेते हो, ठीक है। तो अगर आपने उसको कपड़े से बना दिया तो क्या होगा, पानी या फिर कोई भी लिक्विड चीज़ उसमें रुकेगी ही नहीं, वो लीक हो जाएगा और वो नीचे आ जाएगा। तो हम इसलिए उसका कौन सा मटेरियल यूज़ करेंगे, उसके लिए उसके लिए हम ग्लास का मटेरियल यूज़ कर सकते हैं, स्टील का मटेरियल यूज़ कर सकते हैं, एल्यूमिनियम, कॉपर, ऐसे मटेरियल्स हम यूज़ करेंगे तब वो बन रहा है तो उससे ग्लास बनेगा और जो हमारे लिए यूज़फुल भी होगा, ठीक है। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो अगर आप कुकिंग वेसल्स यानी कुकिंग यूटेंसिल्स के अगर आप उसको पेपर से बनाते हो तो क्या होगा, क्या उसमें खाना हम पका पाएंगे? बिल्कुल नहीं पका पाएंगे, क्योंकि पेपर तो वैसे ही जल जाएगा, जैसे हम गैस पे रखेंगे वैसे ही जल जाएगा।
तो ये हमारे लिए ज़रूरी है समझना कि कोई भी चीज़ें ऐसी होती हैं, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं ना जिनका एक प्रॉपर स्पेसिफिक मटेरियल होता है, उसी से वो बनने से वो बेहतर होती हैं, ठीक है। तो कुकिंग यूटेंसिल्स भी ऐसे ही कुछ मेटल वाली चीज़ों से बने होते हैं। तो अभी हमें यहाँ पे इससे क्या समझ में आ रहा है, इससे हमें यही समझ में आ रहा है कि सभी के अपने अपने प्रॉपर्टीज़ होते हैं, ठीक है। सभी जितने भी मटेरियल्स होते हैं ना उनके सभी के अपने अपने प्रॉपर्टीज़ होते हैं और उनका जो पर्पज़ होता है बनाने का ना वो भी उनके प्रॉपर्टीज़ के अकॉर्डिंग ही बना बनाते हैं उसको, ठीक है। तो अभी हमने ये देख लिया हमारा प्रॉपर्टीज़ ऑफ मटेरियल्स, ठीक है। तो अभी हम इसके कुछ और प्रॉपर्टीज़, कुछ काउंटेबल प्रॉपर्टीज़ देखते हैं। जैसे कि कुछ इसमें प्रॉपर्टीज़ होते हैं जैसे कि अपीयरेंस, ठीक है। अपीयरेंस का मतलब क्या होता है कि दिखता कैसा है वो, वो मटेरियल कैसा दिखता है, ठीक है। Materials usually look different from each other, सारे मटेरियल्स एक दूसरे से अलग-अलग ही दिखते हैं। अगर हम उसको देखेंगे तो हम समझ जाएंगे कि कौन सी चीज़ें प्लास्टिक की हैं, कौन सी लोहे की हैं, कौन सा लकड़ी का बना हुआ है, हम उसको ईजिली समझ जाते हैं। वो कैसे? क्योंकि जो है लकड़ी वो बिल्कुल आयरन से अलग दिखता है, ठीक है, और आयरन जो है वो बिल्कुल कॉपर एल्युमिनियम से अलग दिखता है। ये दूसरे भी एक दूसरे से अलग-अलग दिखते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या हम देखते हैं एक चीज़ सिमिलर कि जो आयरन होता है ना वो आयरन और कॉपर एल्युमिनियम यहाँ पे उनका कुछ सिमिलरिटीज़ होती हैं उनके अंदर, ठीक है। वो एक दूसरे से अलग तो होते हैं लेकिन that are not there in wood, ठीक है। लेकिन लकड़ी से ना वो क्या होते हैं, थोड़ी सी डिफरेंट होते हैं, अलग होते हैं। उनकी सिमिलरिटीज़ ये आपस में एक दूसरे से सिमिलर होते हैं बट लकड़ी से वो ना वो अलग होते हैं। वो कैसे होते हैं आगे हम इसको अच्छी तरीके से देख लेंगे। फ़िलहाल अभी हम देखते हैं कि क्या होता है ना कि जब हम किसी मेटल को काटते हैं, ठीक है, तो काटते हैं ना तो उसमें हम देखते हैं कि कुछ चीज़ें उसमें कुछ शाइनी चीज़ें भी निकलती हैं, कुछ ऐसे प्लेन ऐसे ही कट जाता है, तो उसमें हम कुछ उसको अलग-अलग कर लेंगे। मान लो आप इसको करते हो, अगर आप इसको प्रैक्टिकली करते हो तो कैसे करोगे? आप अपने पास में अगर आपके पास पेपर वाली चीज़ें हैं तो उसको अलग रख लो, ठीक है, कुछ कार्डबोर्ड वाली चीज़ें हैं उसको अलग रख लो, कुछ वुड की हैं लकड़ी से बनी है उसको अलग रख लो, कॉपर वायर है तो उसको अलग रख लो, एल्युमिनियम सीट उसको अलग, चौक को अलग, ठीक है। ऐसे ऐसे कुछ चीज़ों को आप रखो और उनको एक उनकी कैटेगरी डिवाइड करो। कैटेगरी डिवाइड करने का मतलब है जिसमें शाइनी चीज़ें हैं, जो शाइन करती हैं, जो चमकती हैं, उसको आप अलग रखो, ठीक है। उसमें कुछ चीज़ें ऐसी होंगी ना जब आप उसको काटोगे तब पता चलेगा कि वो शाइन करनी है कि नहीं करनी है। जैसे कि आप उसको जब काटोगे ना तो उसके कुछ पार्टिकल्स गिरेंगे तो उससे पता चलेगा कि वो शाइन है या फिर लस्टर है। लस्टर यानी कि मतलब थोड़ा चमकीला है या फिर मतलब ऐसे आपको देखने से ही आपको पता चलेगा कि वो कैसा दिख रहा है।
तब आप उसको उनको अलग करोगे, ठीक है। तो उसमें आप अलग करने के बाद में आप क्या देखोगे, कुछ चीज़ें जो होती हैं वो अलग-अलग तरीके से बनी होती हैं और यहाँ पे कुछ मेटल वाली चीज़ें होती हैं ना, आप अगर मान लो चांदी जो सिल्वर होता है ना हमारा, सिल्वर को अगर हम ऐसे खुला छोड़ देते हैं तो वो क्या हो जाता है, वो ब्लैक हो जाता है, ठीक है। उस वो हो जाता है ब्लैक। वो ब्लैक क्यों होता है? क्योंकि ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आता हो, ठीक है। एयर में क्या होता है, ऑक्सीजन होता है और ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आने की वजह से वो ब्लैक हो जाता है। इसलिए सिल्वर को क्या करते हैं, उसको किसी एयर टाइट कंटेनर में, air tight poly poly bag में रखने से वो काला नहीं पड़ता है। तो हमने यहाँ पे देखा कि बहुत सारे मटेरियल्स जो है ना वो चमकीले होते हैं, ठीक है, और मतलब शाइनी होते हैं। Iron, copper, aluminium and gold are examples of metals, okay. लेकिन कुछ ऐसे सम मेटल्स जो होते हैं ना वो शाइन होते हैं, बट क्या होता है ना कि वो अपीयर डल, ठीक है, वो फिर डल दिखना शुरू हो जाते हैं। अभी हम देखेंगे हार्डनेस, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा हार्डनेस। यहाँ पे हार्डनेस से ही समझ में आ रहा है कि हार्ड, ठीक है, कोई भी चीज़ें हार्ड कितनी होती हैं, ठीक है, उसको अगर हम देखें तो यहाँ पे कुछ मटेरियल्स ऐसे होते हैं ना कि जो बिल्कुल अगर आप उसको हाथ से टच करोगे ना तो बहुत ही हार्ड होते हैं। अगर आप उसको दबाओगे ना तो वो इसलिए कंप्रेस नहीं होंगे, वो दबेंगे नहीं, ठीक है। तो take a metal key and try to scratch with it. अगर हम वहाँ पे एक मेटल की लेते हैं और उसमें कुछ ऐसे मटेरियल्स ले लेते हैं जिसको उसको हम स्क्रैच करते हैं, तो हम उसमें क्या देखेंगे कि जैसे कि अगर हमने वुड ले लिया, एल्यूमिनियम ले लिया, पीस ऑफ स्टोन ले लिया, nail, a nail, candle, chalk, okay, ये सारी चीज़ें ले ली और उस पर अगर हम जो है की को रब कर रहे हैं तो हम क्या देखेंगे कि ईजिली स्क्रैच नहीं होता। कुछ मटेरियल्स पे ऐसा होता है ना कि ईजिली स्क्रैच हो जाता है और कुछ पे नहीं होता है ईजिली स्क्रैच। तो वो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि कुछ मटेरियल्स जो होते हैं ना जो ईजिली स्क्रैच हो जाते हैं वो सॉफ्ट होते हैं, ठीक है। जैसे कि आप कॉटन देख लो, ठीक है, कॉटन हो गया या फिर कुछ स्पंज हो गया, स्पंज वाली चीज़ें, तो उसको आप जब रब करोगे ना तो वो बहुत सॉफ्ट होती हैं, वो दब भी जाती हैं और उस पर स्क्रैचेस भी बहुत ईजिली आ जाएँगे, ठीक है। और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो स्क्रैच नहीं होती हैं, जैसे कि वो होती हैं जिनको हम जब दबाते हैं ना तो वो बहुत ही मुश्किल से ही दबती हैं, बहुत डिफ़िकल्ट होता है उनको कंप्रेस करना, तो जिसकी वजह से वो बहुत हार्ड होती हैं। तो अगर एग्जांपल्स में जैसे मैंने आपको बताया कॉटन स्पंज जो होते हैं वो सॉफ्ट होते हैं, और यहाँ पे अगर एग्जांपल हार्ड का देखिए तो वो है आयरन। आयरन होता है वो हार्ड होता है। अगर हम इनको और एक पार्ट में देखें वो एक आ जाता है सॉल्युबल और इनसॉल्युबल। अभी तक हमने किसकी बात करी थी? अभी तक हमने हार्ड की बात करी थी, अपीयरेंस की बात करी थी, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको एक बात और समझाना चाहूँगी कि मटेरियल्स ना, मटेरियल जो होते हैं वो थ्री टाइप के होते हैं, ठीक है। मटेरियल थ्री टाइप के कैसे होते हैं? एक तो होता है आपका सॉलिड, जो अभी हमने देखा, सॉलिड, जिसमें हमने क्या देखा था, सॉलिड मटेरियल में हमने बहुत सारी चीज़ें देखी थी जिनके हार्ड होता है, वो देखने से बहुत ही हार्ड दिखते हैं, ठीक है, और जिनको ईजिली कंप्रेस करना बहुत मुश्किल होता है। कुछ सॉफ्ट होते हैं, कुछ क्या कहते हैं रफ़ होते हैं। तो हमने ये सॉलिड मटेरियल में देख लिया। एक होता है लिक्विड, ठीक है, अपीयरेंस भी अपीयरेंस भी हमने देखा था। सॉलिड और लिक्विड जो होता है वो अपीयरेंस जिनको हम ईजिली मतलब उनके बनावट को देख सकते हैं, वो कैसे है वो देख सकते हैं। तो सॉलिड और लिक्विड हो गया ये हमारा। और तीसरा होता है गैस, ठीक है। तो ये तीन टाइप के मटेरियल होते हैं और जो कि हम अपने आसपास देखते हैं इसकी। और अभी हम बात करेंगे सॉल्युबल और इनसॉल्युबल, ठीक है। सॉल्युबल का मतलब होता है घुलनशील, ठीक है। घुलनशील मतलब कि अगर आप किसी भी चीज़ को ना पानी में डालते हो तो ईज़िली पानी में डिसअपियर हो जाते हैं, मतलब वो डिजॉल्व हो जाता है, ठीक है, तो उसको सॉल्युबल बोलेंगे। और इनसॉल्युबल का मतलब होता है जो पानी में डिसॉल्व नहीं होता है, ठीक है, जिसको हम पानी में कितना भी डिज़ोल्व करेंगे ना वो पानी में डिज़ोल्व होगा ही नहीं, वो उसमें दिखाई देगा, तो उसको हम बोलते हैं इनसॉल्युबल। हम एक बार और अच्छी तरीके से देख लेते हैं कि अगर आप एक कांच का ग्लास लेते हो, ठीक है, यहाँ पे जैसे कि आपने एक कांच का ग्लास ले लिया, दो कांच के ग्लासेस लिए और उसमें अगर आपने उसमें नमक डालते हो, पानी में वाटर लेकर के अगर आप उसमें नमक डाल रहे हो, सॉल्ट डालते हो, तो क्या होगा, वो पानी में ईजिली जो है वो डिज़ोल्व हो जाएगा और डिसअपियर हो जाएगा, वहाँ से हमें दिखाई ही नहीं देगा कि नमक था उसमें, हमने नमक डाला था उसमें, ठीक है। तो ईजिली क्या है वो डिज़ोल्व हो जाएगा। अगर हम इसमें डालते हैं चीनी तो चीनी भी ईजिली डिज़ोल्व हो जाता है। अगर हम देखा है हमने इसमें शुगर को, तो शुगर भी क्या है ईजिली डिज़ोल्व हो जाता है। तो अभी हम देखते हैं यहाँ पे कुछ और चीज़ें ऐसी होती हैं जिसको हम पानी में डालते हैं तो डिज़ोल्व नहीं होती हैं, जैसे कि सैंड हो गया, चॉक पाउडर, सॉडस्ट, इसको अगर आप डालोगे पानी में तो वो डिज़ोल्व नहीं होंगी, वो डिसअपियर नहीं होंगी पानी में कम्प्लीटली, वो हमें दिखाई देंगी वाटर में, ठीक है। तो ये चीज़ें जो होती हैं ना वो इनसॉल्युबल होती हैं। ये क्या है, इनसॉल्युबल पार्ट है, ये है इनसॉल्युबल पार्ट। हम यहाँ पे एक बार देख लेते हैं, ये है इनसॉल्युबल पार्ट, ठीक है। तो अभी हमने देख लिया सॉल्युबल और इनसॉल्युबल। पानी लेते हो, पानी में लेमन जूस डालते हो, mustard oil, coconut oil, kerosene oil, तो इसमें क्या होगा ना कि जो वाटर वाली चीज़ें हैं जैसे कि लेमन जूस हो गया, ठीक है, वाटर वो वो डिजॉल्व हो जाएगा, लेकिन mustard oil, coconut oil, kerosene oil ये एक दूसरे से डिजॉल्व नहीं होते हैं, क्योंकि ये ऑयली सब्सटेंस होते हैं, ये पानी में वापस से आकर के तैरने लगेंगे, ठीक है, ये एक दूसरे से डिजॉल्व नहीं होते। बूझो ने अभी बताया कि लिक्विड के बारे में यहाँ पे कुछ चीज़ें जो हैं अच्छी तरीके से मिक्स हो जा रही हैं लिक्विड के साथ में और कुछ चीज़ें नहीं हो रही हैं। तो पहेली ना बहुत क्यूरियस है ये जानने के लिए कि गैस क्या डिसॉल्व होता है वाटर में, ठीक है, क्या वाटर में गैस डिसॉल्व होता है? ये थोड़ा सा सोचने वाली बात है ना कि वाटर में गैस को हम कैसे डिसॉल्व करेंगे, लेकिन यस होता है। कुछ एग्जांपल्स में हम देखते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप ऑक्सीजन को लेते हो और ऑक्सीजन को अगर आप गैस में ना वाटर में अगर आप डिसॉल्व करते हो तो ये ईजिली जो है वो ये डिसॉल्व हो जाता है। क्योंकि ऐसा क्यों है? क्योंकि Oxygen gas dissolve in water is very important for the survival of animals and plants that live in water. ठीक है, ऐसे प्लांट्स और एनिमल्स हैं जो वाटर में रहते हैं ना, उनके लिए ऑक्सीजन बहुत ज़रूरी होता है। और हमने देखा है वाटर में ऑक्सीजन है, यानी कि ऑक्सीजन गैस ऑलरेडी है, इसलिए जो है ये प्लांट और एनिमल्स हैं। इसका मतलब है कि जो है गैस भी वाटर में सॉल्युबल है। तो अभी हमने ये तीनों देख लिए, इनके सारे प्रॉपर्टीज़ देख लिए। अभी हम देखते हैं ऑब्जेक्ट्स में फ्लोट और सिंक इन वाटर। ऑब्जेक्ट्स मतलब ऐसे ऑब्जेक्ट होते हैं ना, कुछ वाटर में फ्लो करते हैं, ठीक है, फ्लोट करते हैं, तैरते हैं, कुछ सिंक हो जाते हैं, यानी कि कुछ डूब जाते हैं, कुछ वाटर में फ्लोट करते हैं और कुछ डूब जाते हैं। तो ऐसे ऑब्जेक्ट्स को हम ऑब्जर्व करेंगे। मान लीजिए आपने वाटर में कुछ ऐसे ऑब्जेक्ट डालते हो, ठीक है, आपने लकड़ी डाला तो क्या होगा, लकड़ी जो है वो तैरेगा ऊपर, ठीक है। अगर आपने उसमें चाबी डाला, की डाला, तो की क्या होगा, अंदर चला जाएगा। कोई स्टोन डाला तो वो अंदर चला जाएगा। अगर आपने वाटर में लीफ डाला यानी पत्ते डाले तो पत्ता जो है वाट उसमें ऊपर तैर, बॉल डाला तो बॉल जो है वो ऊपर तैरेगा। तो इससे हमें समझ में आता है कि कुछ चीज़ें वाटर में तैरती हैं, फ्लोट करती हैं, और कुछ जो है वो डूब जाती हैं। ये भी उनका अपना अपना मतलब प्रॉपर्टी ही होता है। इसको हम आगे आने वाले क्लासेस में ना बहुत ही डिटेल तरीके से पढ़ेंगे। फ़िलहाल तो आप ये एक्सपेरिमेंट करके समझ सकते हो कि कौन सी चीज़ें सिंक हो रही हैं और कौन सी चीज़ें फ्लोट हो रही हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं ट्रांसपेरेंसी। ठीक है, ट्रांसपेरेंसी का मतलब होता है पारदर्शी, यानी पारदर्शी मतलब जो जिस जो ना एक दूसरे, अगर हम इस साइड खड़े हैं ना और दूसरे साइड से हम ईज़िली विजिबल हैं, ठीक है, अगर वो बीच में रखा भी हुआ है ना हमारे सामने तो हम ईज़िली विजिबल हैं। जैसे कि आप ग्लास, कांच की बात कर लो, ठीक है, ग्लास की बात कर लो, तो अगर ग्लास जो होता है ना, कुछ ग्लास वाली चीज़ें, जैसे कि आप टॉफ़ी या फिर किसी शॉप पे जाते हो ना, तो आप क्या देखते हो, वहाँ पे चॉकलेट्स होती हैं, बहुत सारी तरह की वैरायटीज़ ऑफ टॉफ़ीज़ होती हैं, वो ग्लास वाले कंटेनर में रखी होती हैं। क्यों? क्योंकि वो विजिबल होती हैं, जिसे शॉपकीपर को देना बहुत इजी होता है, ठीक है, और इससे अट्रैक्शन भी बढ़ता है कस्टमर का। तो हमने यहाँ पे देखा कि ट्रांसपेरेंसी, ट्रांसपेरेंट मटेरियल्स बोलते हैं, ठीक है, जैसे कि गैस, वाटर, एयर, यहाँ पे कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो ट्रांसपेरेंट होती हैं। जैसे कि मटेरियल्स, कुछ मटेरियल्स भी ऐसे होते हैं, जैसे कि जो ग्लास का मटेरियल होता है ना, वो ट्रांसपेरेंट होता है। इसके अलावा वाटर ट्रांसपेरेंट होता है, एयर ट्रांसपेरेंट होता है, कुछ प्लास्टिक मटेरियल्स भी ऐसे होते हैं जो कि ट्रांसपेरेंट होते हैं। कुछ मटेरियल्स ऐसे होते हैं जिनके अगर हम पीछे खड़े हैं या फिर वो हमारे मतलब जिसके पीछे अगर हम छुप जाते हैं ना तो वो बिल्कुल भी दिखाई नहीं देते हैं, ठीक है। तो ऐसे मटेरियल्स को हम ओपैक मटेरियल्स बोलते हैं, ठीक है। जैसे कि हो गया आपका कोई लकड़ी का बॉक्स हो गया या फिर कार्डबोर्ड हो गया, कुछ चीज़ें अगर हम उसमें रखते हैं ना, कोई ऐसे कंटेनर्स भी होते हैं जो मेटल के बने होते हैं, उसमें हम उसमें कुछ भी डालते हैं तो हमें दिखाई नहीं देते हैं क्योंकि वो ट्रांसपेरेंट नहीं होते हैं, वो होते हैं, उनका नेचर क्या होता है, ओपैक नेचर होता है।
So now do you find that we can group all materials and objects without any confusion as either opaque or transparent. ठीक है, अभी हम बिल्कुल ईजिली तरीके से हम ओपैक मटेरियल्स और ट्रांसपेरेंट मटेरियल को अलग कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे कुछ और भी मटेरियल्स होते हैं। अभी हमने ट्रांसपेरेंट और ओपैक देख लिया, अभी एक और मटेरियल होता है, अगर हम उसकी बात करें तो उसमें क्या होता है ना, हमें पूरी तरीके से कोई भी चीज़ें नहीं दिखाई देती हैं, लेकिन हम उसको सोच सकते हैं कि उसके पीछे क्या रखा हुआ है। ठीक है, हम उसको देख समझ सकते हैं, थोड़ा सा अनुमान लगा सकते हैं, यानी गेस कर सकते हैं। तो ऐसे मटेरियल को हम बोलते हैं ट्रांसलूसेंट मटेरियल। ठीक है, ट्रांसलूसेंट का मतलब होता है अर्ध पारदर्शी, मतलब आधा तरीके से, यानी कि पूरी तरीके से वो नहीं हमें दिखाई देगा, बट थोड़ा सा हम उससे देख सकते हैं। जैसे कि अगर आप बात करो ना कि अगर आप एक पेपर लेते हो, ठीक है, ऑयल का पेपर लेते हो, यहाँ पे आपका एक पिक्चर दिया हुआ है, आप कोई पेपर लेते हो, ठीक है, और पेपर लेने के बाद में उस पर ऑयल डाल देते हो, थोड़ा सा ऑयल या फिर कुछ क्रीमी चीज़ें डाल देते हो, और उसके बाद में ना उसको लाइट के सामने रख के जब आप उसको देखते हो तो उसमें पूरी तरीके से विजिबिलिटी नहीं दिखती है, बट थोड़ी थोड़ी विजिबिलिटी हम देख सकते हैं। ठीक है, मतलब पूरी तरीके से दिखाई नहीं देगा, बट हम थो-, हम थोड़ा थोड़ा उसको देख सकते हैं। तो ये होता है ट्रांसलूसेंट। ठीक है, अभी हम देखेंगे नेक्स्ट हमारा है एक और जो एक्सपेरिमेंट आप कर सकते हो कि आप पूरी तरीके से लाइट को बंद कर लो, ठीक है, और एक टॉर्च ले लो, और टॉर्च लेने के बाद में आप उसको अपने हथेली के बिल्कुल बीचों बीच रखो और जलाओ, तो क्या उसमें देखोगे कि आपकी हथेली के ऊपर के साइड में ना थोड़ी सी विजिबिलिटी दिखाई देगी, रेडनेस सा, ऐसे लाइट सा दिखाई देगा। तो इसका मतलब क्या होता है कि जो हमारा हैंड होता है ना उसके थ्रू, मतलब वैसे तो वो बिल्कुल ओपैक होता है, लेकिन ऐसे बिल्कुल अंधेरे में अगर आप उसको जलाते हो तो वो लाइट जो है हम उसको देख सकते हैं। ठीक है, तो ये हो गई हमारी ट्रांसलूसेंट की बातें। अभी हमारा जो मटेरियल होता है हमने इसकी अपीयरेंस के बारे में देख लिया, ठीक है, और उसका अपीयरेंस में हमने देख लिया कि ट्रांसपेरेंट होता है, ओपैक होता है और ट्रांसलूसेंट होता है। ठीक है, material can be group on the basis of similarities are different in their properties. ठीक है, उनकी हम सिमिलरिटीज़ और उनके प्रॉपर्टीज़ के अकॉर्डिंग जो है ना हम उनके ग्रुप को हम डिसाइड कर सकते हैं, उनको ग्रुप में डिवाइड कर सकते हैं। तो ये हमारा पूरा चैप्टर था जिसमें हमने पूरे मटेरियल्स के बारे में देखा और मटेरियल्स कैसे कैसे होते हैं और उनके क्या क्या प्रॉपर्टीज़ होते हैं उसके बारे में हमने देखा।